तो आज हम लोग 15 साल पुरानी तूटी हुई स्कूटर को नया बनाने वाली है इसके लिए सबसे पहले इन पुरानी सी स्कूटर को घर ले जाएंगे और इस्कूटी की एक एक पाट को खोल के अलग कर लेंगे पुरा scooter को खोल लेने के बाद बानी से और डिटर्जन से अच्छे से साप कर देंगे उसके बाद एक एक सामान को अच्छे से घिस लेंगे घिसने के बाद जो पार टूट चुकी है उसे सबसे पहले welding कर लेंगे वेल्डिंग हो जाने के बाद एक एक करके सारे सामान को अच्छे से पेंट कर देंगे पेंट कर लेने के बाद एक एक करके सारे बॉडी पार्ट को जोर लेंगे जब तक सारे body part को जोड रहे हैं आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक ने करों तो वीडियो को लाइक कर दो साथ में चैलेंग को भी सस्क्काइब कर दो तो सारे body part जोडने के बाद रेडी है हमारा नया scooter जो आप बहुत ही आसानी से चला सकती हो